अरे नेनी ये तो बहुत हो गया लो बहुत कहां से हुआ इतनी पूरियों से तो तुम्हारे फूपा जी की दाड़ गरम हुआ करती थी हमेशा कहा करते थे कालिंदी तुम बोलती ज्यादा हो और खाती कम हो लेकिन बेटा मैं उनका एक शौक नहीं पूरा कर सकी तुम्हारी ज्यादी होते ही फूरा कर लूगी वो क्या बुवाजी उन्हें मूली के मुगलाए पराठे खाने का बड़ा शौक था एक दिन मैंने बड़ी महनत चे किताब विताब पढ़के उनके लिए पराठे बनाए लेकिन पहला पराठा खाते ही खाने के टेबल पर ही चल बसे बे बेटा मैं तुम्हें कलिकते का राज भोग खिलाओंगा देली का सून हालवा मतरा का पीड़ा बनारस का बनारस का कलाकश कलाकश खिलाओंगा मगर सर इतनी सारी मिठाईया अरे बेटा नहीं खाओगे तो ताकत कैसे आएगी और ताकत नहीं होगी तो पुलीस की मार कैसे सहोगे बेटा पुलीस की मार? हाँ पुलीस की मार गोलमाल है भई सब गोलमाल है अरे गोलमाल है भई सब गोलमाल है हर सीधे रस्ते की एक तेरी चाल है गोलमाल है भई सब गोलमाल है गोलमाल है सब गोलमाल है भूक रोटी की हो तो पैसा कमाईए पैसा कमाने के लिए भी पैसा चाहिए मां के से ना मिले तो पसीना बहाईए पैता है जब पसीना तो रूमाल चाहिए हर सीधे रस्ते की एक तेरी चाल है गोलमाल है भई सब गोलमाल है गोलमाल है जब गोलमाल है रूमाल बन गया भी कर कमीज भाड़कर कमीज के लिए भी तो फिर कपड़ा चाहिए अरे कपड़ा किसीने दान ही में दे दिया चलो दर्जी के पास जाके वो पहले सिलाईए ओ गोलमाल है भई सब गोलमाल है हर सीधे रते किये तेरी चाल है गोलमाल है भई सब गोलमाल है गोलमाल गोलमाल है सब गोलमाल है बिन सिली कमीज पे तो कुछ नहीं लिया सिली हुई कमीज पे सीलाईच चाहिए सीलाईच देने के लिए फिर पैसा चाहिए पैसा कमाने के लिए फिर पैसा चाहिए गोलमाल है भई सब गोलमाल है सीधे रते किये तेरी चाल है गोलमाल है भई सब गोलमाल है गोलमाल गोलमाल हाँ गोलमाल